दोस्तों आज है थर्टीन जुलाई 2023। तो सबसे पहले मैं आ चुका हूँ कंपनी द्वारा भेजा गया ऑफिशियली कंसोलिडेट फाइनेंशियल रिजल्ट के ऊपर। तो दोस्तों जैसे कि कल हमने देखा टीसीएस का रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया था, मतलब जो एक्सपेक्टेशन था उसके बाद आज की डेट पे आ, मार्केट के अंदर उसका इंपैक्ट देखने को मिला, एंटायर आईटी सेक्टर में भी तेज़ी देखने को मिला। अब चलिए देख लेते हैं कि इस बार यानी क्वार्टर वन पे Wipro ने कैसा जलवा दिखाया। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आप एक चीज़ देख लीजिए कि यहाँ पे जितने भी नंबर्स हैं सारे इन मिलियंस की फिगर पे है और मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बताऊंगा ताकि आपको समझने में ईजी लगे। तो कंपनी यहाँ पे तीन अलग अलग क्वार्टर का रिजल्ट सेंड किया। तो सबसे पहले करंट क्वार्टर यानी जून 2023 का रिजल्ट, ये हो गया आपका लास्ट क्वार्टर मार्च 23 का रिजल्ट, और उसके ठीक पास हो गया लास्ट ईयर मतलब जून 22 का रिजल्ट। तो ये तीनों क्वार्टर एक साथ हम इस वीडियो में कंपेयर करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों क्या Wipro लिमिटेड क्वार्टर वन पे अपने मार्केट को बीट कर पाया या नहीं, सब कुछ हम डिटेल में बात करेंगे। खास करके जैसे कि आपको मालूम है Wipro लिमिटेड यूएस मार्केट के ऊपर भी लिस्टेड है, यानी एडीआर वर्जन में तो आज रात पे ही आपको इंपैक्ट देखने को मिल जाएगा और अभी से ही दोस्तों देखने को मिल भी गया। तो फिलहाल अगर हम बात करें सबसे पहले कंपनी का टोटल इनकम, और टोटल इनकम आता है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन और अदर्स इनकम को ऐड करके। तो इस क्वार्टर में यानी क्वार्टर वन 2023 में Wipro लिमिटेड का टोटल इनकम का नंबर आया तेईस हज़ार चार सौ उनासी करोड़ रुपए। ध्यान देना ये पूरा फिगर इन मिलियन पे है, मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बता रहा हूँ। अब देखिए ये एक्सपेक्टेड था कि इस बार क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ड्रॉप होगा ही, और लास्ट क्वार्टर मार्च क्वार्टर में कंपनी का जो टोटल रेवेन्यू का नंबर था तेईस हज़ार आठ सौ पैंतीस करोड़ रुपए। तो ऑब्वियसली यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे गिरावट देखने को मिला। एट द सेम टाइम ये बात भी सही है कि company year on year base पे काफ़ी बढ़िया परफॉर्म किया, जहाँ पे लास्ट ईयर पे यानी 2022 की क्वार्टर वन पे कंपनी का टोटल रेवेन्यू का नंबर था बाईस हज़ार एक करोड़ रुपए, जो कि इस बार बढ़ के तेईस हज़ार चार सौ उन्नासी करोड़ रुपए पहुंच चुका है। तो रेवेन्यू के मामले में तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला कंपनी का। अब मेन पॉइंट ये है कि कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस, क्योंकि आज की डेट पे कहीं ना कहीं मार्जिन जो कॉन्ट्रैक्शन हमें देखने को मिला सारे कंपनीज के बीच में, उसके पीछे रीज़न यह है कि एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। खास करके यूएस के अंदर बैंक इंस्टेबिलिटी के कारण हमने देखा वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा बीच में इन्फ्लेशन बढ़ गया था और भी बहुत सारे कॉस्ट है एक्स्ट्रा ऐड करके। फिलहाल अगर हम बात करें इस बार एक्सपेक्ट जो कंपनी का खर्चा है वो काफ़ी हद तक क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे ड्रॉप भी हुआ। जैसे कि आप देख सकते हो कि टोटल एक्सपेंसेस का नंबर इस क्वार्टर में आया है उन्नीस हज़ार छः सौ इक्यासी करोड़ रुपए, जो कि लास्ट क्वार्टर मार्च 23 में ये नंबर था उन्नीस हज़ार आठ सौ सत्रह करोड़ रुपए। और लास्ट ईयर की बात करें यानी 2022 की जून क्वार्टर में ये नंबर था अठारह हज़ार छः सौ सैंतालीस करोड़ रुपए, यानी ईयर ऑन ईयर बेस पे थोड़ा इंक्रीज हुआ और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे रेवेन्यू की तरह ही हमें डिक्रीज देखने को मिला। अब चलिए एट द एंड एकदम नीचे चल के देख लेते हैं सारे टैक्स वगैरह बनने के बाद जो भी कुछ बचता है उसे हम प्रॉफिट फॉर द पीरियड यानी नेट प्रॉफिट कहा जाता है, और कंपनी कितना नेट प्रॉफिट जनरेट किया अल्टीमेटली वही मार्केट में बोलेगा। तो देखिए इस बार अगर हम बात करें कंपनी का नेट प्रॉफिट का टोटल नंबर आया अट्ठाईस हज़ार सॉरी दो हज़ार आठ सौ छियासी करोड़ रुपए। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना, ये पूरा फिगर इन मिलियन पे है, मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बोल रहा हूँ, ठीक है। मिलियन की फिगर पे ये है, करोड़ पे अगर आप कन्वर्ट करोगे दो हज़ार आठ सौ छियासी करोड़ का कंपनी का टोटल नेट प्रॉफिट आया।
जो कि लास्ट क्वार्टर यानी मार्च 23 में ये फिगर था तीन हज़ार तिरानवे करोड़ रुपए। तो थोड़ा बहुत यहाँ पे ड्रॉप देखने को मिला जो कि मार्केट को पहले से एक्सपेक्टेड था। तो इस ये कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। अब बात यह है कि कंपनी का ईयर ऑन ईयर बेस पे अगर आप ध्यान से देखोगे, क्वार्टर फोर में परफॉर्मेंस बहुत ख़राब था, जहाँ पे इस बार दोस्तों क्वार्टर वन पे सुधार हुआ है। जहाँ पे लास्ट या 2022 की जो जून क्वार्टर है वहाँ पे टोटल नेट प्रॉफिट का नंबर था दो हज़ार पाँच सौ अट्ठावन करोड़ रुपए, जो कि इस बार बढ़ के हो चुका है दो हज़ार आठ सौ छियासी करोड़ रुपए। यानी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो ड्रॉप हमें लगातार दो तीन क्वार्टर में देखने को मिला था वो कहीं ना कहीं दोस्तों बाउंस बैक कर चुका है और इस बार एकदम से पॉजिटिव में ग्रोथ भी देखने को मिला। अब चलिए थोड़ा नीचे चल के देख लेते हैं कि कंपनी का बेसिक एंड डाइल्यूटेड ईपीएस कितना है, मतलब अर्निंग पर शेयर। ये भी बहुत कुछ मैटर करता है शेयर की वैल्यूएशन के ऊपर। तो आप देख सकते हो जो बेसिक ईपीएस है इस बार 5.23 है और डाइल्यूटेड ईपीएस जो है 5.12 है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे ड्रॉप देखने को मिला बिकॉज ऑफ रेवेन्यू के अंदर ड्रॉप हुआ, नेट प्रॉफिट के अंदर ड्रॉप हुआ, but year on year basis पे ग्रोथ भी देखने को मिला, जहां पे लास्ट ईयर पे ईपीएस था कंपनी का बेसिक ईपीएस 4.69 का और डाइल्यूटेड ईपीएस 4.67 का। अब देखिए अलग अलग जोनल वाइज हम बात करेंगे कि कंपनी कहाँ से कितना रेवेन्यू जनरेट कर पाए। जैसे कि आपको मालूम है ये एक मल्टीनेशनल कंपनी है, इंडिया के बाहर भी बहुत अच्छा खासा इसका पकड़ है और खास करके इस टाइप के आईटी कंपनी का मेन रेवेन्यू सोर्स ही है आपका जो नॉर्थ अमेरिकन जो मार्केट है, ठीक है। तो वो पर्टिकुलर जोन पे सबसे ज़्यादा कंपनी रेवेन्यू जनरेट कर पाए। सबसे पहले बात बात करेंगे अपने अमेरिकास वन और टू, जो कि सबसे मेन मार्केट है। बेसिकली यहाँ पे सारे आईटी का मतलब 80 परसेंट आईटी सेक्टर का मार्केट वही है। तो अमेरिकास वन से बात करें इस बार टोटल जो रेवेन्यू कंपनी का जनरेट हुआ छः हज़ार पाँच सौ साठ करोड़ रुपए, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे ड्रॉप हुआ, but year on year base पे ग्रोथ देखने को मिला। ये अच्छी पॉइंट है। बाकी बात करें अमेरिका टू से, टोटल 6,830 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट हुआ, same to same quarter on quarter base पे ड्रॉप हुआ, but year on year base पे यहाँ पे तेजी देखने को मिला। बाकी बात करें देखिए यूरोप से कंपनी का जो टोटल रेवेन्यू जनरेट हुआ छः हज़ार सात सौ तेरह करोड़ रुपए, जो कि यहाँ पे आप ध्यान से देखना एक कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे यूरोपियन मार्केट से ज़्यादा ड्रॉप देखने को नहीं मिला, जो भी ड्रॉप हुआ है अमेरिकन मार्केट से हुआ है और उसके साथ साथ at the same time year on year base पे यूरोपियन मार्केट से भी काफ़ी अच्छा ग्रोथ देखने को मिला। बाकी बात करें जो एंटायर मार्केट है, ये दो मतलब जोन को छोड़ के वहाँ से भी आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा खासा इस बार रेवेन्यू जनरेट किया, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे ड्रॉप हुआ, but year on year base पे तेज़ी देखने को मिला। तो दोस्तों ये अल्टीमेटली रिजल्ट हो गया Wipro लिमिटेड का क्वार्टर वन का। आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना, और आपको क्या लगता है कि कल यानी शुक्रवार के दिन Wipro लिमिटेड की शेयर किस टाइप का मूवमेंट आ सकता है, क्या शेयर में ब्रेकआउट आएगा या फिर से जो गिरावट का सिलसिला चल रहा था वो कंटिन्यू आपको देखने को मिलेगा। अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अब चले मैं आपको सीधा सीधा कुछ इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स के ऊपर। तो दोस्तों ये हो गया आपकी Wipro की शेयर, जो कि आज की डेट पे लगभग zero point seven five percent ऊपर जाके क्लोजिंग दिया तीन सौ चौरानवे रुपये अस्सी पैसे पे, जो कि पहले से एक्सपेक्टेड था कि आज आईटी सेक्टर में तेजी आएगा बिकॉज ऑफ टीसीएस का नंबर कल काफ़ी अच्छा आया। अब बात यह कि क्या मार्केट का जो एक्सपेक्टेशन था उसको बीट कर पाया या नहीं। तो देखिए Wipro का जो क्वार्टर वन पे नेट प्रॉफिट वो ईयर ऑन ईयर बेस पे 12 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिला। और ये क्यों इतना खास है, मैं आपको थोड़ा सा इसका एग्जांपल दे देता हूँ। लास्ट क्वार्टर का नंबर आप थोड़ा देख लीजिए, जहाँ पे रेवेन्यू के अंदर तो ग्रोथ था बट कंपनी का नेट प्रॉफिट आप देख सकते हो कुछ हद तक डाउन भी था, मतलब ड्रॉप देखने को मिला था ईयर ऑन ईयर बेस पे वो भी। बट इस बार देखिए कोई ड्रॉप वगैरह नहीं हुआ या तो मार्जिनल भी नहीं हुआ, लगभग 12 परसेंट की हमें ग्रोथ देखने को मिला ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। अनफॉर्चुनेटली जो मार्केट का एस्टिमेट था उसको यहाँ पे बीट नहीं कर पाया। मैं आपको चलिए दिखाता हूँ कि क्या मार्केट का एक्सपेक्टेशन था और क्या एक्चुअल में कंपनी परफॉर्म किया। तो अब फिलहाल देख लीजिए कंपनी का ना केवल यहाँ पे नेट प्रॉफिट बल्कि टोटल रेवेन्यू के अंदर भी काफ़ी अच्छा ग्रोथ देखने को जरूर मिला। बट यहाँ पे मार्केट का जो एक्सपेक्टेशन था यहाँ पे आप देख लीजिए वो नंबर था देखिए दो हज़ार नौ सौ छिहत्तर करोड़ और कंपनी एक्चुअल में आया है दो हज़ार आठ सौ सत्तर करोड़, मतलब लगभग सौ करोड़ यहाँ पे नीचे आया। बट हाँ ईयर ऑन ईयर बेस पे अच्छा परफॉर्म किया, ये सबसे अच्छी बात है। बाकी बात करें देखिए रेवेन्यू के अंदर, तो रेवेन्यू के अंदर भी सेम टू सेम जो मार्केट का एक्सपेक्टेशन था उसको बीट नहीं कर पाया। मार्केट एक्सपेक्ट किया था कि लगभग तेईस हज़ार चौदह करोड़ के आसपास रेवेन्यू हो सकता है, बट एक्चुअल में कंपनी इस बार परफॉर्म किया टोटल बाईस हज़ार आठ सौ इकतीस करोड़, जो कि यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेस पे छः परसेंट के आसपास हमें ग्रोथ देखने को मिला। यानी ओवरऑल अगर हम बात करें कंपनी के मार्जिन में सुधार आया, कंपनी की जो नेट प्रॉफिट है उसमें सुधार आया और उसके साथ साथ जो ईयर ऑन ईयर बेस पे ड्रॉप देखने को मिला वहाँ पे भी हमें सुधार देखने को मिला। और जिसके बाद मैं आपको एक एक चीज़ यहाँ पे बता के रखना चाहता हूँ, ये देखिए Wipro लिमिटेड का ये एडीआर वर्जन है, ये कल रात में तो आप देख सकते हो zero point eight five percent तेज़ी के साथ क्लोजिंग दिया। और इंडियन मार्केट की तरह ऐसा नहीं होता, यूएस मार्केट में जो प्री मार्केट का सीजन है वो काफ़ी लंबा पहले शुरू हो जाता है, मतलब लगभग दो घंटे पहले शुरू हो जाता है। आप देख सकते हो प्री मार्केट में जो Wipro लिमिटेड का एडीआर वर्जन है वहाँ पे अभी से ही 1.48% ऊपर चल चुका है। मतलब आज रात में जब यूएस मार्केट ओपन होगा शाम के वक्त, Wipro लिमिटेड का जो एडीआर वर्जन है गैप अप ओपनिंग होने का पूरा पूरा चांस है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फुल प्रूफ है और इसका अपडेट मैं आपको आज रात की साढ़े दस की वीडियो में दे दूंगा, राइट। तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना और रात की वीडियो जरूर देखना, साढ़े दस वाली वीडियो, वहाँ पे एफ एस डी एस का डेटा, साथ में बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, ग्लोबल मार्केट का हालचाल, कल मार्केट किस तरफ मूव कर सकते हैं, सारे डेटा मैं आपको दे दूंगा, खास करके Wipro लिमिटेड की शेयर, क्योंकि आज रात में वहाँ पे आपको इंपैक्ट देखने को मिल जाएगा और कहीं ना कहीं उसका इंपैक्ट ही हमें कल सुबह इंडियन मार्केट ओपन होने के साथ साथ देखने को मिलेगा। बाकी बात करें देखिए कंपनी बोनस के मामले में काफ़ी अच्छा है, इस बार हो सकता है कंपनी बोनस कोई खास डिक्लेयर नहीं किया, बट लास्ट अगर हम बात करें दो हज़ार दस से लेके बीस के बीच में बहुत बार बोनस दिया, जैसे कि दस में एक बार दिया, सत्रह में एक बार दिया, उन्नीस में एक बार दिया, तो हो सकता है कि फ्यूचर में या नियर फ्यूचर में कंपनी कभी भी बोनस डिक्लेयर कर सकता है। आज की डेट पे बात करें देखिए खास करके डिलीवरी काफ़ी अच्छा देखने को मिला, शेयर के अंदर forty four point seven zero percent के आसपास हमें डिलीवरेबल परसेंटेज निकल कर, साथ में वॉल्यूम भी काफ़ी बढ़िया था। अब बात यह कि क्या आपको फ्राइडे के दिन यानी कल शेयर के अंदर परचेस करना चाहिए या नहीं, तो देखिए सबसे पहली बात मैं आपको बोलूँगा एकदम फटाफट डिसीजन मत लेना। आज रात का अपडेट मैं आपको साढ़े दस की वीडियो में दे दूंगा, वो अपडेट पहले आप देख लीजिए और कल इंडियन मार्केट में इसका कैसा रिएक्शन आता है वो भी देख लीजिए। अगर ठीक ठाक होता है तो उसके ऊपर बेस करें। अच्छा और एक चीज़, ब्रोकरेज कंपनीज ने भी जैसे कि आज Wipro को रेटिंग दिया, टारगेट दिया, ठीक वैसे कल Wipro की शेयर के ऊपर भी यहाँ पे रेटिंग देगा, टारगेट देगा, वो उसके ऊपर भी बहुत कुछ यहाँ पे निर्भर करेगा। तो I think इसके ऊपर आपको पूरा नज़र होना चाहिए। बाकी जितने भी अपडेट्स आएगा तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।